आप आज के ही यूनिक प्रोड़क्ट को देखिए आज हम यहां तक इसलिए पहुचे हैं क्योंकि देश ने जनदन खातों को खोलने उन्हें मोबाइल और आधार से जोड़ने और जैम जैसी व्यवस्ता के लिए वर्षों महनत की हैं जब जैम को शुरू किया गया था तब बहुत से लोग इसके महत्व को नहीं समझ पा रहे थे लेकिन इसकी एहमियत को हमने लॉकडाउन के समय देखा जब दुनिया के बड़े बड़े देश परिशान थे कि लॉकडाउन में कैसे अपने गरीबों की मदद करे लेकिन भारत के पास एक पूरी व्यवस्था तैयार थी है दूसरे देश अपने यहां के पोस्ट आफिस और बैंक खुलवा रहे थे तो वहीं भारत महिलाओं के बैंक खातों में सीधे आर्थिक मदद भेज रहा था भारत में अब तक डायरेक बैनिफिट ट्रांसपर के जरिये करिब साड़े सत्रह लाक करोड रुपिये सीधे लाभारतियों के खातों में बेजे जा चुके हैं आज केंद्र सरकार तीन सो से जादा योजनाओं का लाभ डिबीटी के माद्यम से डायरेक बैनिफिट ट्रांसपर के माद्यम से लोगों तक पहुचा रही है लगबग 90 करोड देशमाश्यों को इसके तहट किसी ने किसी रुप में लाभ हो रहा है राशन हो, LPG गैस हो, इलाज हो, स्कॉलर्सिप हो, पैंशन हो, मजदुरी हो, गर बनाने के लिए मदद हो ऐसे अनेक लाभ, DBT से मिल रहे हैं PM किसान सम्मान निधी के तहट, एक लाग 35,000 करोड रुपिये, सीधे, किसानों के बैंक एकाउंट में पहुचाए गए है इस बार तो, किसानों से जो गेहूं की सरकारी खरीद हुई है उसका लगवग 85,000 करोड रुपिये, सीधा किसानों के बैंक खातों में ही ट्रास्पर किया गया है इन सारे प्रयोगों का बहुत बड़ा लाब ये हुआ है, कि देश के करीब करीब पोने दो लाग करोड रुपिये से अधीक गलत हाथों में जाने से बचे हैं साथियों, भारत आज दुनिया को दिखा रहा है कि टेकनोलोजी को एड़ अड़ करने में उससे जुड़ने में वो किसी से भी पीछे नहीं है इनोवेशन्स की बात हो, सर्विस लिलिवरी में टेकनोलोजी के इस्तमाल हो, भारत दुनिया के बड़े देशों के साथ मिलकर गलोबल लीडर्शिप देने की ख्षमता रखता है पिछले साथ सालों में भारत ने अपनी प्रगती को जो गती दी है, उसमें टेकनोलोजी के सही इस्तेवाल की बड़ी भूमिका है आप सोचिए, क्या आठ दस साल पहले किसी ने कलपना की थी, कि टोल बूत पर करोडो गाडिया बीना किसी फीजिकल ट्राजिक्शन के लेंदेन से निकलेगी आज के फास्ट्रेक्श से ये संबव हुआ है, क्या आठ दस साल पहले किसी ने सोचा था कि दूर सुदूर गाउं में बैठा कोई हस्त शिल्पी, अपने प्रोड़क्ट दिल्ली के किसी सरकारी दप्तर में सिधे बेच पाएगा आज जेम यानि गवर्मेंट ये मार्केट प्रेस पॉर्टर से ये मुम्किन है, क्या आठ दस साल किसी पहले किसी ने सोचा था कि हमारे सर्टिफिकेट्स, डॉक्यमेंट्स, हर समय डिजिटली हमारी जेम में होंगे और हर जग़ एक क्लिक पर इस्तिमाल हो पाएगे आज ये डिजी लॉकर से मुम्किन है, क्या आठ दस साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत में MSME सेक्टर के उद्यमियों को सिर्फ 59 मिनिट में लोन एप्रू हो पाएगा, आज भारत में ये भी मुम्किन है और इसी तरफ आठ दस साल पहले क्या आपने सोचा था कि आप किसी काम के लिए एक डिजीटल वावतर भेजेंगे और काम हो जाएगा, आज ये भी ई रूपी के जरिये मुम्किन हो चुका है, मैंसे कितने ही उदहाण आपको गिना सकता हूँ, इस महमारी के दोरान भी देश ने टेक्निक की ताकत को महसूस किया है, आरोग्य सेतु एप का उधान भी हमारे सामने है, आज ये एप सबसे जादा डाउनलोडेड एप में से एक है, इसी तरह कोविन पोर्टल भी आज हमारे वेक्सिनेशन प्रोग्रेम में, वेक्सिनेशन सेंटर के चैन में, रेजिस्ट्रेशन में, वेक्सिन सर्टिफिकेट प्राप्त करने में, देश वाच्चों की बड़ी मदद कर रहा है, पुरानी व्यवस्ता चल रही होती, तो वेक्सिनेशन लगवाने के बाद, सर्टिफिकेट के लिए दोड़ना पढ़ता रहोता हो, दुनिया के कई बड़े देशों में भी, आज पेपर पर हाथ से लिख करके सर्टिफिकेट दिया जा रहा है, लेकिन भारत के लोग एक क्लिक में डिजिटर सर्टिफिकेट डाउनलोड कर रहे हैं, इसलिए आज भारत का कोविन सिस्टिम, दुनिया के कई देशों को आकर्शित कर रहा है, भारत इसे दुनिया के साथ साज़ा भी कर रहा है, साथियों मुझे याद है कि चार साल पहले जब भीम एप लौँच किया गया था, तब मैंने कहा था कि वो दिन दूर नहीं जब अधिकाउज बिजिनेस टांजिक्षन, नोट और सिक्कों के बजाए डिजिटली होंगे, तब मैंने ये भी कहा था कि इस बड़लाव से सबसे अधिक गरीवों, बंचितों, छोटे व्यापारियों, किसानों, आदिवाशियों का ससर्शक्तिकर होगा, वो एमपावर होंगे, आज हम ये साक्षात अनुभव कर रहे हैं, हर महिने UPI transaction के नए रिकॉर्ड बन रहे हैं, जुलाई महिने में 300 करोड से अधिक transaction UPI से हुए हैं, जिसमें 6 लाग करोड रुपय का लेंदेन हुआ है, आज चाए, जूस और फल सब्जी का ठेला लगाने वाले भी इसका उप्योग कर रहे हैं, वहीं भारत का रुपय काड भी देश का गवरो भड़ा रहा है, सिंगापूर भुटान में भी इसे लौंच किया जा चुका है, आज देश में 66 करोड रुपय काड हैं, और देश में 1000 करोड रुपय का transaction रुपय काड से भी हो रहा है, आप सुन रहे थे प्रदाण मंतिरी नरेंदर मोदी का ई-RUPI के लौच के मौके पर बोल रहे थे, प्रदाण मंतिरी नरेंदर मोदी किस तरह से Digital Kranti देश में आई है, तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, डिजिटल क्रांती को लेकर इस सब के बारे में बात किया आज प्रधानमत्री नरेंदर मोधी लें